गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपने जिस तरह देखा newzeland और श्रीलंका का मैच हुआ, तो जो बेहतरीन चार टीमें वर्ल्ड कप cricket में आई हैं उसमें से चारों सेमीफाइनल में जा रही हैं। लेकिन टेक्निकली, टेक्निकली अभी newzeland semifinal में नहीं है, क्योंकि अभी भी मैथमेटिक्स देखा जाए तो अभी भी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के चांसेस हैं। और जिसके लिए मशहूर है पाकिस्तानी टीम कि वो रोना धोना हर चीज़, बस बारिश हो जाए तो हम जीत जाएं, तो वो हार जाए तो हम जीत जाएं, इस कैलकुलेशन में पड़े रहते हैं, ना कि ईमानदारी से अच्छी cricket खेलें और इस तरीके का काम करें कि देख के अच्छा लगे। वो कॉन्स्पिरेसी थियरी में बिलीव करते हैं। तो अभी भी उनके यहाँ यही बातें हो रही है कि अगर 280 रन से पाकिस्तान इंग्लैंड को हरा दे तो अभी भी चांस है। तो टेक्निकली अभी भी उस पर लगे हुए हैं। और ऐसा है कि कोई भी टॉस जीते, मतलब इंग्लैंड अगर टॉस भी जीता और कुछ भी बनाए, लेकिन अगर 5 ओवरों में पाकिस्तान वो रन चेज कर लेता है तो फिर पाकिस्तान फिर भी सेमीफाइनल में आ जाएगा। लेकिन हकीकत यह है मित्रों कि चार जो बेस्ट टीमें थीं, इंडिया, Australia, South Africa और newzeland semifinal में पहुंच चुकी हैं। भले ऑफिशियली टेक्निकली अभी newzeland का क्वालिफाइड सेमीफाइनल के लिए नहीं है, लेकिन मैं अब आगे की बात सोचता हूं, जो बीत गई सो बात गई। पाकिस्तान तो गया, अफगानिस्तान जिस तरीके से खेल रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि इंग्लैंड वाले पाकिस्तान को इस बुरी तरीके से हराएं और अफगानिस्तान एक बार फिर इस तरीके का उलटफेर करे कि वो पाकिस्तान के ऊपर आ जाए। तब जो Pakistani cricket team है वो कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेगी, क्योंकि अफगानिस्तान और पाकिस्तान का चाहे राजनीतिक हो, चाहे माइग्रेंट हो, चाहे और भी चीज़ें हों, टेररिज्म हो, वो सब पंगा चल रहा है। तो अब चुपचाप पाकिस्तान को कंसंट्रेट करना चाहिए कि किसी तरीके से अफगानिस्तान के ऊपर बने रहें। खैर, मैं बात आता हूँ करता हूँ newzeland और इंडिया के सेमीफाइनल में, जिसकी सबकी निगाहें लगे रहेंगी, विराट कोहली वर्सेस Rachin ravindra। बहुत ही खूबसूरत। रजिंद्रा, र-, रविंद्रा ने जिस तरीके से कल बैटिंग की, पूरा जिस तरीके से 86 रन का शुरुआती और इस पेस से शुरू कर दिया कि बहुत newzeland बड़ा क्लियर था कि उसको ये मैक्सिमम 25 ओवरों में मैच जीत लेना है, क्योंकि उनकी कैलकुलेशन बड़ी ही क्लियर थी कि कहीं से भी वो चांस नहीं देना है कि जिससे पाकिस्तान या अफगानिस्तान आगे बढ़ पाए। तो आने वाले जो सेमीफाइनल है, बात होगी वर्सेस विराट कोहली वर्सेस Rachin ravindra की। और बहुत ही खूबसूरत मैच होने वाला है और मेरा मानना है कि जो बेहतरीन टीमें थीं, चार बेहतरीन टीमें थीं, वो अब सेमीफाइनल में पहुंची हैं। और बीसीसीआई को भी एक बहुत बधाई हो जिस खूबसूरती से ये कंडक्ट हुआ है, सारे मैच चल रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं, बहुत अच्छा लगा। कोई भी जो मॉडर्न cricket खेलते हैं, जिस तरीके से अपडेटेड वर्जन है cricket की टीमों का, वही फाइनल में जाएंगी जो अच्छा खेलेगा। लेकिन नॉकआउट मैचों में कुछ भी हो सकता है दोस्तों। और newzeland ने भी पिछला मैच 401 रन बनाने के बाद भी जैसी भी परिस्थिति से वो हार गए, तो उन्होंने भी अपनी ये कहीं जो कमी थी या बोल्ट की बॉलिंग हो या और भी बॉलिंग हो, उन्होंने उसको सुधार लिया और जो भी इंजरी वगैरह थी वो भी रिकवर हो जाएगी। और मुझे उम्मीद है सेमीफाइनल में हमारे हार्दिक पांड्या भी खेलेंगे, तो मैच मज़ेदार होने वाला है। ये वर्ल्ड कप इंडिया का एक लीग मैच, एक सेमीफाइनल और एक फाइनल, तीन मैचेज हैं और बहुत ही शानदार होने वाले हैं। देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन ये ज़रूर मैं कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान को अब ये डिस्कशन <laughs> बंद कर देना चाहिए कि उनको कहीं से भी चांस है, क्योंकि जिस तरीके से कल newzeland ने श्रीलंका को हराया, और चूंकि हमने श्रीलंका का भी वो जयसूर्या और कालुवितरना का दौर देखा हुआ है, देख के तकलीफ़ होती है, लेकिन ये है cricket है, यही समय चलता रहता है। अगर आप अच्छा नहीं खेलेंगे तो आप आज जीत गए तो आप ऐसे ही जीतते रहेंगे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। और सबका समय आता है। उस तरीके से newzeland ने दिखाया किस तरीके से सेमीफाइनल में बेहतरीन चार टीमें पहुंची। और इसी के साथ मैं बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि let's hope, congratulation newzeland फ़िलहाल के लिए, लेकिन सेमीफाइनल बहुत ही अच्छे फॉर्म में इंडियन cricket टीम newzeland को हराए और फाइनल में एंटर करे। Have a good day, have a good day friends, thank you.